जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह में नॉन agri कमोडिटीज़ का जो बाज़ार है वो कैसे देखने को मिल सकता है। तो शुरुआत gold और silver से करते हैं। पिछले हफ्ते मैंने बात की थी कि gold में अड़तालीस हज़ार के करीब प्राइसेस जा सकती हैं और वहीं चांदी में साढ़े तिरसठ से चौंसठ हज़ार के लेवल देखने मिल सकते हैं और वही चीज़ हमने देखी इस हफ्ते। फोर्टी एट वन हंड्रेड के हाइस के बाद में gold का मार्केट जो है फोर्टी एट टू हंड्रेड के करीब क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है और वहीं चांदी भी लगभग तिरसठ हज़ार पाँच सौ के करीब क्लोजिंग देने में कामयाब हुई है। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में 1795 के ऊपर के हाइज हमने स्पॉट gold में देखे और silver में लगभग 23.25 डॉलर्स के करीब क्लोजिंग दी है। gold ने हालांकि एक करेक्शन दिखाई थी और लगभग 1765 से 1770 के बीच की क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है। आने वाले हफ्ते में ऐसा लगता है कि जब तक 46,500 के ऊपर डोमेस्टिक gold प्राइसेस टिकी हुई हैं तब तक बाय ऑन डिप की रणनीति अभी भी अपनानी चाहिए। फोर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड के बीच अपसाइड में फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड से फोर्टी सेवन सेवन हंड्रेड के स्तर देखने मिल सकते हैं। gold में वहीं अगर मैं चांदी की बात करूं तो बासठ हज़ार का एक इमीडिएट सपोर्ट है, जब तक उसके ऊपर price टिकी हुई है तब तक अपसाइड में चौंसठ हज़ार पाँच सौ से पैंसठ हज़ार तक के लेवल देखने मिलेंगे, जो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में करीबन ट्वेंटी फोर डॉलर्स के आसपास है। आ, वहीं एनर्जी कॉम्प्लेक्स में हमने देखा कि रीसेंट हाइज के करीब बाज़ार ने क्लोजिंग दी है। आ, जो नवंबर वायदा है जो अभी एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है वहाँ पर 6150 के करीब की क्लोजिंग आई है और ओवरऑल ट्रेंड के हिसाब से 6020 से 6000 के ऊपर जब तक प्राइजेस हैं तब तक 6280 से 6300 तक के स्तर देखने मिलेंगे। आ, वहीं आ, हमने ये देखा है कि नेचुरल गैस में जो उठापटक है वो पहले से बहुत ज़्यादा है और 440 से 445 के करीब रेजिस्टेंस है, जबकि 390 का एक सपोर्ट है। आने वाले सप्ताह में भी यही लगता है कि सेल ऑन रैलीज का एक रुझान रहेगा, यानी ऊपरी स्तरों पर रेजिस्टेंस फेस करेगी प्राइजेज और डाउनसाइड में 390 से 380 तक के नए रिसेंट लो देखने मिल सकते हैं। जो सबसे ज़्यादा उठा पटक हमने देखी थी या एक रैली हमने देखी है वो basemetals कॉम्प्लेक्स में देखी है, जहां पर कॉपर, जिंक और एल्यूमिनियम तीनों में ही नए रिसेंट हाइज देखने मिले। इनफैक्ट जिंक और एल्यूमिनियम में हमने नए ऑल टाइम हाइज भी देखे और सबसे ज़्यादा तेज़ी हमने जिंक में देखी, लग, जहां लगभग 60 से 70 रुपए की तेज़ी एक ही हफ्ते में आई है। उसका कारण ये है कि आ, जो जिंक के सबसे बड़े प्रोड्यूसर है वहाँ पर जिंक की जो सप्लाई है वो कम होने की न्यूज़ हमने पिछले हफ्ते देखी और ओवरऑल भी basemetals का जो सप्लाई चेन है वो काफ़ी इम्पैक्ट हुआ है पिछले एक साल से और अभी तक उस उस चीज़ से उभर नहीं रहा हो पा रहा है। तो ये देखा गया है कि हमने कॉपर में भी मोर और लेस एक हायर रेंज में ट्रेड होते हुए देखा है और वहीं एल्यूमिनियम में भी हमने जो है ऑल टाइम हाई ऑलमोस्ट हर हफ्ते बनते हुए देखे हैं।
आने वाले हफ्ते में तीनों ही कमोडिटीज़ में जो तेज़ी का रुख है वो बना रहने की उम्मीद है। शुरुआत जिंक से करते हैं तो जिंक में ऐसा लगता है कि 305 से 307 तक की एक करेक्शन पॉसिबल हो सकती है, क्योंकि वो एक ब्रेकआउट लेवल था और एक सपोर्ट लेवल होगा अभी। आने वाले कुछ दिनों में हमें 338 से 340 तक के लेवल देखने मिलेंगे, आ, ऐसा मेरा मानना है। वहीं कॉपर की बात करें तो 780 का एक डेली क्लोजिंग बेसिस सपोर्ट है, जब तक उसके ऊपर ट्रेड करेगा तब तक ऐसा लगता है कि 803 और उसके बाद लगभग 812 जो पिछले ऑल टाइम हाइज थे वो देखने मिलेंगे। वहीं एल्यूमिनियम में 248 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसके ऊपर जब तक है तब तक 260 से 262 तक की रेंज हमें देखने मिल सकती है। तो ये था एक जायज़ा कि अगले हफ्ते और उसके बाद लंबे अवधि के लिए भी क्या रुझान रह सकता है।